जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं समसामयिकी की क्रानिकल मैगजीन अप्रैल 2019 का ये अंक। आज हम बात करेंगे इसके प्रमुख विषयों के बारे में। सबसे पहले देख लेते हैं राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक नीति 2019 घोषित की गई है, 19 फरवरी 2019 को स्वीकृत की गई है कैबिनेट के द्वारा। उद्देश्य इसका क्या है? पहला उद्देश्य है कि 400 अरब डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पाद के साथ 2025 तक विनिर्माण व निर्यात का वैश्विक केंद्र बनाना। दूसरा हमारा जो लक्ष्य है वो यह है कि एक करोड़ लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना। नेक्स्ट हमारा जो उद्देश्य है वो है चिप सेटों सहित महत्वपूर्ण घटकों, कौन से घटक? इलेक्ट्रॉनिक घटक, महत्वपूर्ण घटकों को देश में विकसित करने की क्षमताओं को प्रोत्साहित कर भारत को ईएसडीएम का वैश्विक केंद्र बनाना। ईएसडीएम क्या है? ईएसडीएम हमारा क्या है? Electronics system design and manufacturing, electronics system design and manufacturing का केंद्र बनाना है, वैश्विक केंद्र बनाना है हमें। प्रमुख विशेषताएं इसकी देख लेते हैं कि मेगा परियोजनाओं को विशेष प्रोत्साहन पैकेज जो अत्यंत हाईटेक हो तथा जिसमें भारी निवेश की आवश्यकता हो। दूसरा, नई यूनिटों को बढ़ावा तथा वर्तमान यूनिटों का विस्तारीकरण। नेक्स्ट हमारा है गा, क्रेडिट गारंटी तथा ब्याज में छूट का प्रावधान भी दिया जाएगा। कुशल श्रम बल में वृद्धि करना, ये भी हमारा ध्येय रहेगा। बौद्धिक संपदा के विकास एवं अधिग्रहण हेतु सोवेरियन पेटेंट फंड बनाया जाएगा और 2025 तक 100 करोड़ मोबाइल फ़ोन जिनकी कीमत होगी 190 अरब डॉलर, 2025 तक हमें बनाना है 100 करोड़ मोबाइल फ़ोन्स। तो ये हमारी कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स जो नीति थी, इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2019, उसके कुछ प्रमुख बिंदु थे। और पुरानी हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स नीति जो थी वो 2012 की थी, एनपीई 2012। अगला हमारा है ग्लोबल पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया गया है, रैंकिंग जारी की गई है और इसमें भारतीय पासपोर्ट धारक के अधिकारों में इजाफा हुआ है और सबसे जो नंबर एक पर है पासपोर्ट वो है हमारे यूएई का। और टोटल इस सर्वे में 199 देश शामिल किए गए थे, जिसमें भारत सड़सठवें पायदान पर है, सिक्सटी सेवेंथ रैंक है भारत की। और पिछले साल 2018 में भारत की रैंक थी अड़सठ, मतलब एक अंक का हमें फ़ायदा हुआ है इस बार। 25 देशों में वीज़ा फ्री यात्रा कर सकते भारतीय पासपोर्ट धारक नागरिक, भारतीय पासपोर्ट धारक नागरिक 25 देशों में बिना वीज़ा के यात्रा कर सकते हैं। मतलब इन देशों में वीज़ा की कोई ज़रूरत नहीं है, जैसे हमारा भूटान हो गया, नेपाल हो गया, तो इनमें वीज़ा की ज़रूरत ही नहीं होती। और 39 कंट्रीज़ ऐसे कंट्री हैं जहाँ पर आगमन पर वीज़ा, वीज़ा ऑन अराइवल आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। पहले से वीज़ा के लिए आपको एप्लीकेशन देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। केवल 134 ऐसे देश हैं जहाँ पर जाने के लिए आपको पहले वीज़ा के लिए आवेदन करना होता है। तो ये हमारे देश की कंडीशन है वीज़ा पासपोर्ट पर। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है कि पाकिस्तान से एम एम एफ एन का दर्जा छीन लिया गया। मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा जो था वो ले लिया गया। पुलवामा घटना हुई थी चौदह फरवरी को और पंद्रह फरवरी को ये कदम उठाया गया था। और इसमें होता ये था कि अब भारत, अभी तक होता ये था कि पाकिस्तान को बहुत सारी रियायतें दी जाती थीं, अब वो रियायतें समाप्त कर दी गई हैं। अब भारत पाकिस्तान से आयातित वस्तुओं पर सीमा शुल्क में 200 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी कर सकता है। तो 200 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी कर सकता है, वहाँ से जो भी सामान आता है हमारे यहाँ उसमें बढ़ोतरी कर सकता है इंडिया। और ये दर्जा उन्नीस सौ छियानवे से दिया जा रहा था, अभी तक चल रहा था। राष्ट्रीय घटनाक्रम के बारे में जान लेते हैं क्या है। पहला देख लेते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। देखें अभी अंतरिम बजट जो जारी किया गया था उसमें इस योजना का जिक्र किया गया था। और ये योजना 24 फरवरी, डेट याद रखनी है, 24 फरवरी 2019 को गोरखपुर से ये योजना की शुरुआत की गई है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। और ये इसमें पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की योजना है PM Kisan नामक। और इसमें क्या करना है, लघु व सीमांत किसानों के खातों में डीबीटी द्वारा प्रतिवर्ष डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के द्वारा प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये, जो कि तीन किस्तों में होगा, मतलब दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तें होंगी, सहायता राशि दी जाएगी किसानों को। और इससे लगभग बारह करोड़ लोग लाभान्वित होंगे। तो ये हमारी है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, जिसको 24 फरवरी को गोरखपुर से लॉन्च किया गया। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, ये 15 फरवरी 2019 को योजना की शुरुआत की गई है और इसका भी उल्लेख किया गया था हमारे बजट में, जो अंतरिम बजट पेश किया गया उसमें इसका भी जिक्र किया गया था। और ये योजना असंगठित क्षेत्र, असंगठित क्षेत्र के उन श्रमिकों के लिए है जिनकी मासिक आय पंद्रह हज़ार रुपये से कम है, जिनकी जो मासिक आय होती है पंद्रह हज़ार रुपये से कम, जो ऐसे नॉन ऑर्गेनाइज्ड लेबर्स हैं उनके लिए ये योजना है और जिनकी उम्र 18 से 40 वर्ष तक की है। इस योजना में 60 वर्ष की आयु के पश्चात प्रतिमाह तीन हज़ार रुपये पेंशन के रूप में मिलेंगे। और योजना में शामिल होने के दो इसमें तरीके हैं। एक तो जिनकी उम्र उनतीस वर्ष की उम्र में जुड़ने के लिए है, ऐसे व्यक्तियों को सौ रुपये प्रतिमाह का अंशदान देना होगा साठ वर्ष की आयु तक, मतलब कुल लगभग छत्तीस हज़ार रुपये उसको देने पड़ेंगे। और अठारह वर्ष की आयु वाले प्रतिमाह पचपन रुपये का अंशदान करेंगे और उतने ही रुपये, मतलब पचपन रुपये खुद करेंगे और पचपन रुपये सरकार सहयोग करेगी और इससे लगभग दस करोड़ लोग लाभान्वित होंगे। राष्ट्रीय गोकुल मिशन योजना, ये तो पुरानी योजना है, चल रही है और इसके तहत 750 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं इस बार राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत। और इस पे कई सारे क्वेश्चन बने थे, अभी कई सारे एग्जाम में पूछा गया था और उद्देश्य पूछा था एक्चुअली ये किसके लिए है, तो इसका उद्देश्य जो है दूध उत्पादन को बढ़ावा देना। इसका मेन जो एम है वो दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देना। और कैसे बढ़ावा देना, इसके लिए देसी नस्लों में सुधार करना है, देसी नस्लों में सुधार कर दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देना। तो ये इसका राष्ट्रीय गोकुल मिशन का ध्येय है और इस बजट में 750 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। खदानों में महिलाओं के रोजगार को अनुमति दी गई है। अभी तक ये प्रावधान था कि महिलाओं को खदानों में रात सात बजे से लगाकर और सुबह छः बजे तक इनको अलाउ नहीं किया गया था, लेकिन अभी बदले हुए प्रावधान ने इनको अलाउ कर दिया गया है। छः सात पी एम से लगाकर छः ए एम तक कार्य करने की अनुमति दी गई है। कहाँ? ज़मीन के ऊपर, जो माइंस हैं उसकी ज़मीन के ऊपर कार्य करने के लिए अनुमति है सात पी एम से लगाकर छः पी एम तक। लेकिन उसके साथ ही एक और शर्त जोड़ी गई है कि इसमें एक शिफ्ट में कम से कम तीन महिलाएँ अनिवार्य रूप से होंगी। अगला जो इसी का बिंदु है यह है कि ज़मीन के नीचे अगर कार्य कराना है खदान मालिक को महिलाओं से, तो छः ए एम से सात पी एम तक ड्यूटी लगा सकता है और वो भी लेबर काम नहीं दिया जाएगा, श्रम का काम नहीं दिया जाएगा, वो काम होगा तकनीकी का, टेक्निक का मतलब निरीक्षण का, इंस्पेक्शन का और मैनेजिंग का, प्रबंधकीय कार्यों में अनुमति है। तो ये हमारा कुछ खदानों में महिलाओं की अनुमति को लेकर है।
एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है पी डॉट प्रोग्राम। इसका फुल फॉर्म है प्री डिपार्चर ओरिएंटेशन ट्रेनिंग। तो ये जो लोग विदेश जाना चाहते हैं और विदेश जाने को लेकर तमाम सारी शंकाएँ होती हैं लोगों के मन में कि बाहर जाएँगे तो सारे लोग अजनबी होंगे, कैसे व्यवहार करेंगे, क्या-क्या हमारे राइट्स होंगे, इन सब शंकाओं को दूर करने के लिए और विदेश जाने वाले नागरिकों को उनमें आत्मविश्वास जगाने के लिए, उनको टेक्निकल नॉलेज, उनको लीगल नॉलेज, ये सारी जानकारी देने के लिए, कार्यकुशल बनाने के लिए ये योजना लागू की गई है। नेक्स्ट हमारा है मैथिली भाषा संरक्षण हेतु दरभंगा में पांडुलिपि केंद्र बनाया गया है। दोस्तों, जैसा कि जानते हैं कि हिंदी भाषा की उपभाषा मैथिली ही इकलौती भाषा है जिसको संवैधानिक की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है और ये शामिल की गई थी 2003 में। तीन में बानवे नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू इसको जोड़ा गया था और इसी को लेकर एक पांडुलिपि केंद्र बनाया गया है दरभंगा में। एक सौ पचासीवां सॉरी एक सौ पच्चीसवां संविधान संशोधन लाया गया है जो है छठी अनुसूची से संबंधित। आप जानते हैं कि छठी अनुसूची में कुछ चार राज्य हैं, कुछ चार राज्य हैं जिनके विषय में प्रावधान है और ये राज्य हैं आपके असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है और मिजोरम। और इन राज्यों में एक स्वायत्त परिषदों का गठन किया गया है। उन्हीं से रिलेटेड कुछ ये जो स्वायत्त परिषद हैं, ऑटोनोमस जो बॉडीज़ हैं, इनको कुछ और ज़्यादा इनकी जो वित्तीय शक्तियाँ हैं और कार्यकारी एग्जीक्यूटिव पावर्स और जो फाइनेंशियल पावर्स हैं उनमें इजाफा किया गया है। तो क्या इजाफा किया गया है देख लेते हैं कि स्वायत्त परिषदें विशिष्ट परियोजनाओं के लिए केंद्रीय मंत्रालयों तथा राज्य सरकारों से अनुदान प्राप्त कर सकेंगी। दूसरा हमारा जो है ग्रामीण व शहरी परिषदों में एक तिहाई वन थर्ड सीट महिलाओं के लिए रिजर्व किया जाएगा। तो ये दो प्रावधान किए गए हैं छठी अनुसूची में और संविधान का ये संशोधन है, एक सौ पच्चीसवां संविधान संशोधन है। अनियमित जमा योजना प्रतिबंध विधेयक 2018 लाया गया है। दोस्तों, अभी आप जानते होंगे कि पश्चिम बंगाल में बहुत बड़ा घोटाला हुआ था, शारदा चिट फंड घोटाला, जिसको लेकर ममता बनर्जी और उनके तमाम सारे सहयोगी इसमें आ, दोषी अभी उनको शामिल किया जा रहा है, उन पर दोष लगाया जा रहा है। तो इसी के परिप्रेक्ष्य में ये विधेयक लाया गया है। अवैध रूप से जमा राशि जुटाने के खतरे से कारगर ढंग से निपटने के लिए और इस तरह की योजनाओं से जो गरीब हैं, जिन्होंने अपनी पूंजी, जिन्होंने अपनी गाड़ी कमाई इकट्ठा कर रखी है, उनको बचाने के लिए ये विधेयक लाया गया है। और इसमें तीन तरीके के अपराध निश्चित किए गए हैं। कौन-कौन से अपराध? पहला अपराध है अनियमित जमा योजना चलाना। पहला तो अपराध यही है कि अगर कोई इस तरीके की योजना चलाता है, पॉन्जी स्कीम चलाता है। नेक्स्ट हमारा है अनियमित जमा योजना द्वारा जालसाजी करना, दूसरा अपराध यह है। और तीसरा अपराध जो है कि अनियमित जमा योजना द्वारा गलत ढंग से लोगों को बहलाना, फुसलाना या लालच देना। तो इसके लिए ये किया गया है कि इसको ऑनलाइन डेटा तैयार किया जाएगा इसका, ताकि ऐसी योजनाओं पर अंकुश लगाया जा सके। सिनेमेटोग्राफ संशोधन विधेयक 2019 आया है और इसमें क्या है कि अभी देखते होंगे कि आजकल बहुत ज़्यादा इसकी कालाबाजारी चल रही है, पायरेसी बहुत ज़्यादा हो रही है कि कोई भी मूवी आती है और उसकी पायरेसी स्टार्ट हो जाती है तो क्या होता है कि जो प्रोड्यूसर होते हैं जिन्होंने इतना पैसा लगाया है तो उनका पैसा फिर बेकार जाता है। तो उसी को रोकने के लिए ये लाया गया है। फिल्मों की चोरी, चोर बाजारी रोकना, जैसे कि फिल्मों की प्रतिलिपि तैयार करना, कैमरे से रिकॉर्डिंग करना इत्यादि इसमें शामिल किया गया है। और इसके लिए अगर कोई पाया जाता है, सिद्ध हो जाता है कि ऐसा किसी ने किया है इन नियमों का उल्लंघन, तो उसको तीन साल की सज़ा व दस साल दस लाख तक जुर्माना दिया जा सकता है। एनआरआई विवाह पंजीकरण विधेयक 2019 लाया गया है और इसका मकसद ये है कि जो भारतीय नागरिक हैं, भारतीय नागरिक हैं उनको सुरक्षा मुहैया कराना इनका मेन काम है। अब देखें, होता ये था कि तमाम सारे एनआरआईज होते थे जो इंडियन लड़की से शादी करते थे, उसके बाद वहाँ ले जाते थे और तमाम तरीके की प्रताड़नाएँ झेलनी पड़ती थी, बहुत सारे अत्याचार होते थे। इन सबसे बचाने के लिए सरकार ने ये कदम उठाया है, ये विधेयक लाई है। इसका उद्देश्य भारतीय नागरिकों विशेषकर एनआरआई द्वारा अपनी पत्नियों का उत्पीड़न रोकने के लिए उन्हें अपेक्षाकृत अधिक संरक्षण देना है। तो किसको संरक्षण देना है? जो भारतीय नागरिक हैं उनको संरक्षण देना है। भारत या भारत के बाहर किसी एनआरआई के साथ भारतीय नागरिक का विवाह होता है तो शादी के 30 दिन के भीतर पंजीकरण कराना अनिवार्य होगा, चाहे वो इंडिया में शादी करें या इंडिया से बाहर शादी करें। अगर कोई भी इंडियन के साथ उन्होंने शादी करी है तो उसका 30 दिनों के भीतर पंजीकरण कराना ज़रूरी होगा, ताकि मालूम पड़ सके कि कितने लोगों ने भारतीय नागरिकों से शादी की है। तो ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड चलाया गया है और इसका मकसद है कि टेक्निक से पढ़ाई करवाई जाए। और आजकल देख रहे हैं कि कितना ज़्यादा इसका प्रभाव पड़ रहा है दूरस्थ शिक्षा, डिस्टेंस लर्निंग का। तो उसी के तहत ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड चलाया गया है। ये कक्षा नौ से लेकर उच्च शिक्षण संस्थानों में चलाया जाएगा और इसमें डिजिटल क्लासरूम बनाना, छात्रों को ई संसाधन उपलब्ध कराना तथा सरकारी तथा सहायता प्राप्त स्कूलों में इसको लगाया जाएगा। जो गवर्नमेंट स्कूल हैं और एड एडेड स्कूल हैं, उनमें डिजिटल क्लासरूम बनाया जाएगा और ई जो हमारे संसाधन हैं उनसे शिक्षा व्यवस्था दुरुस्त की जाएगी। नेक्स्ट हमारा जो है वो है राष्ट्रीय न्यूनतम मजदूरी। इसके लिए एक समिति गठित की गई थी और उस समिति ने रिकमेंडेशन दी है कि राष्ट्रीय स्तर पर न्यूनतम मजदूरी तीन सौ पचहत्तर रुपये प्रतिदिन होनी चाहिए। तीन सौ पचहत्तर रुपये प्रतिदिन होनी चाहिए। शहरी इलाकों में अलग से पचपन रुपये का किराया भत्ता भी दे है। पचपन रुपये प्रतिदिन के हिसाब से किराया भत्ता। तो तीन सौ पचहत्तर रुपये मजदूरी हो गई है, न्यूनतम मजदूरी, मिनिमम वेजेस। और शहरी इलाकों में चूँकि उसको रहना पड़ेगा शहर, तो उसको अलग से पचपन रुपये भत्ता देना होगा। राष्ट्रीय नमक सत्याग्रह, आप जानते हैं कि 12 मार्च से 6 अप्रैल तक हुआ था नमक सत्याग्रह, गांधी जी ने किया था। और ये ज़िला पड़ता है दांडी, दांडी जो स्थान है वो नवसारी ज़िले में पड़ता है गुजरात में। और वहीं पर अस्सी, सेवेंटी नाइन तो उनके अनुयायी थे और अस्सी में गांधी जी थे। तो अस्सी सत्याग्रहियों की प्रतिमाएँ बनी हुई हैं और उन्हीं से रिलेटेड सारी चीज़ें रखी हुई हैं इस संग्रहालय में, म्यूज़ियम में। राजस्थान पंचायती राज संशोधन विधेयक लाया गया है और आप जानते हैं कि थोड़े दिन पहले बीजेपी की गवर्नमेंट थी वहाँ पे, वसुंधरा राजे वहाँ की मुख्यमंत्री थी। उन्होंने पंचायतों में और नगर निकायों में कुछ शैक्षिक अनिवार्यता की थी, लागू की थी और जिसको हटा दिया है अभी कांग्रेस की जो सरकार बनी है उसने उसको हटा दिया है। पंचायती राज व स्थानीय निकायों हेतु शैक्षिक योग्यता समाप्त कर दी है। और तो इसके ये एक बहुत ही प्रोग्रेसिव एक कदम था, उसको इन्होंने ख़त्म कर दिया। घुमंतु अर्ध घुमंतु समुदाय हेतु पैनल गठित किया जाएगा और जो पैनल नीति आयोग के अधीन कार्य करेगा। और इससे पहले इससे पहले एक रैंक के आयोग और आईडिट आयोग का गठन किया गया था। और घुमंतु कौन से लोग होते हैं आपने देखा होगा कि बंजारे होते हैं और कई इस तरीके से लोग होते हैं जो खाना बदोश जिनको बोलते हैं, इधर से उधर घूमते रहते हैं, जहाँ भी खाना मिल जाए वहीं पर रह जाते हैं। और इनको अंग्रेज़ों के ज़माने में इनको अपराधी श्रेणी में रखा गया था। इनको आज भी कोई इनके लिए ना कोई प्रोग्राम बनाया जाता है स्पेशल, ना ही इनकी कोई रोज़ी रोटी का कोई पुख्ता ज़रिया है। तो तमाम सारी चीज़ें हैं, इन्हीं को, इन्हीं के बारे में सलाह देने के लिए आयोग गठित किया जाएगा। तो ये हो गया। अगला हमारा अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम के बारे में देख लेते हैं कि क्या हुआ। अर्जेंटीना के राष्ट्रपति भारत की यात्रा पर आए थे और 17 से 19 फरवरी 2019 तक रहे थे। राष्ट्रपति मा, मार्सियो मैक्री साहब, मैक्री और बहुत ही आत्मीयता के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मैक्री मैक्री करके इजहार जताया था उन्होंने कि हमारे देखो कितने करीबी हैं। तो भारत ने इनके साथ 10 एमओयू पर साइन किए हैं और अर्जेंटीना ने आईएसए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का बहत्तरवां सदस्य बन गया है। चीन का उइगुर समुदाय, उइगुर जानते हैं मुस्लिम समुदाय है चीन का, और जो शिनजियांग प्रांत है चीन का वहाँ रहता है और इन पर चीनियों के द्वारा बहुत ही अत्याचार किया जाता है। और ये उइगुर जो समुदाय हैं वो तुर्की भाषा बोलते हैं। तुर्की ने, तुर्की जो देश है, तुर्की ने चीन में बनाए गए आंतरिक शिविरों को बंद करने के लिए कहा है। देखें क्या होता है कि इनके लिए ये जो उइगुर समुदाय है इनके लिए कैंप्स बनाए गए हैं और उन्हीं में ये लोग रहते हैं और इन कैंपों पर चाइना की कड़ी निगरानी रहती है। तो ये एक, और जब देखो तब उनको मार भी देता है, बहुत सारे बड़े पैमाने पर मारे जाते हैं। तो इस चीज़ को दूर करने के ये बहुत ही गलत है, मानवता के लिए बहुत ही दुखद है ये कि इस तरीके से लोग ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं। तो इसी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है टर्की ने। अबू धाबी की तीसरी न्यायिक भाषा बन गई है हिंदी। देखें कि जो हमारा यूएई है, यूएई से भारत के बहुत ही अच्छे संबंध हैं और सबसे ज़्यादा व्यापारिक संबंध है, सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है हमारा यूएई, जिससे लाभ होता है। लाभ के मामले में सबसे बड़ा भागीदार ये है यूएई। और हमारे देश की काफ़ी ज़्यादा जनसंख्या यूएई में रहती है। यूएई की जनसंख्या की लगभग एक तिहाई जनसंख्या भारतीय है। न्यायिक भाषा वहाँ की पहले से थी अरबी और अंग्रेज़ी, हिंदी वहाँ की तीसरी भाषा बन गई क्योंकि वहाँ पर इतने सारे हिंदी भाषी लोग रहते हैं, उनको किसी न्यायिक न्याय पाने में कोई दिक्कत ना हो, इस वजह से ये हिंदी को भाषा वहाँ की बनाई गई है। अमेरिका में राष्ट्रीय आपातकाल घोषित कर, कर दिया गया है। आपातकाल घोषित करने के पीछे मंशा ये है कि वहाँ पे जो हमारे ट्रंप साहब हैं वो दीवार बनाना चाह रहे थे मैक्सिको बॉर्डर पे, और जिसको मंजूरी नहीं मिल रही थी वित्त की, तो इन्होंने आपातकाल लगा दिया। आपातकाल की स्थिति में ये सर्वे सर्वा हो जाएंगे और वो अपने आप धन की निकासी कर लेंगे, दीवार बना देंगे। तो ये वहाँ पे इन्होंने लगा दिया है। इस कदम की बहुत ही आलोचना हो रही है।
ईरानी इस्लामिक क्रांति की चालीसवीं वर्षगांठ मनाई गई है और ईरानी जो इस्लामिक क्रांति हुई थी वो उन्नीस सौ उन्नासी में हुई थी और वहाँ पर राजशाही को ख़त्म कर दिया गया था और इस्लामिक गणतंत्र बनाया गया था। वहाँ के एक नेता थे आयतुल्लाह खुमैनी साहब और चौदह साल वो निर्वासन में उन्होंने बिताए थे। उसके बाद वो लौट के आए थे अपने वतन और उन्होंने जो उनका शाह का शासन था उसको ख़त्म करके और ख़ुद वो सर्वोच्च नेता बन गए थे ईरान के। तो उसकी चालीसवीं वर्षगांठ बनाई गई है। सऊदी प्रिंस आए थे हमारे यहाँ, पुलवामा कांड हुआ था तो पहले उसके बाद सऊदी प्रिंस पहले पाकिस्तान गए, उसके बाद इंडिया आए थे, आपने देखा होगा। तो सऊदी प्रिंस सलमान आए थे हमारे यहाँ और इन्होंने इंडिया के साथ में पाँच समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। N I N I I F में निवेश हेतु भी समझौता इन्होंने किया है। National investment and infrastructure fund में निवेश हेतु दोनों देशों के द्वारा हस्ताक्षर किए गए हैं। और उपर्युक्त समझौते के अतिरिक्त सऊदी अरब ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए से जुड़े फ्रेमवर्क समझौतों पर भी हस्ताक्षर किए हैं। अब देखें मोदी साहब इसी दौरान जो पुलवामा घटना हुई उसके बाद मोदी साहब गए थे दक्षिण कोरिया की यात्रा पर और इन्होंने दक्षिण कोरिया के साथ छह समझौतों पर हस्ताक्षर किए। 2030 तक आपसी व्यापार 50 बिलियन डॉलर तक करने हेतु सहमति बनी है। भारत दक्षिण कोरिया स्टार्टअप हब की शुरुआत की गई है और यानसेई विश्वविद्यालय, वहाँ का यूनिवर्सिटी है यानसेई, सियोल में है, में महात्मा गांधी की एक प्रतिमा का अनावरण किया गया और सियोल शांति पुरस्कार जो इनको मिला है उसको भी ग्रहण किया मोदी साहब ने। इस्लामिक सहयोग संगठन आईओसी जिसको कहते हैं, इसकी बैठक आयोजित की गई थी अबू धाबी में, छियालीसवां सत्र था ये और भारत को पहली बार इसमें आयु बुलाया गया था विशिष्ट अतिथि के तौर पर और जिसकी मुखालफत की थी पाकिस्तान ने। पाकिस्तान आ, पाकिस्तान क्या करता था, पाकिस्तान इंडिया के ख़िलाफ़ यही एक संगठन था जहाँ पर आवाज़ बुलंद करता था अपनी और कश्मीर को लेकर इस संगठन की हमेशा से नकारात्मक एक रवैया रहा है, हमेशा आलोचना किया है इंडिया का। और इस बार अप्रत्याशित घटना हुई, इन्होंने इंडिया को भी आमंत्रित किया था। क्या लाभ हुए क्या नहीं ये तो बात की बात है। फ़िलहाल सुषमा स्वराज यहाँ गई थी शामिल होने के लिए और इन्होंने इनडायरेक्टली बिना किसी नाम लिए आतंकवाद का भी जिक्र किया था और आतंकवाद को जो पनाह देते हैं, जो उसको वित्त पोषित करते हैं, जिसको पालते हैं, उसकी भी मुखालफत की थी सबके सामने।
और इसकी स्थापना हुई थी 1969 में और सत्तावन मुस्लिम देशों का ये संगठन है, मुस्लिम देशों का ही संगठन है। और इंडिया भी कई कह चुका है कि हमारे यहाँ हम तो सेकंड लार्जेस्ट मुस्लिम पॉपुलेशन वाले कंट्री हैं, तो हमको भी तो पहला सबसे ज़्यादा मुस्लिम पॉपुलेशन रहती है इंडोनेशिया में, इंडिया में सेकंड नंबर पे रहती है। लेकिन इंडिया चूँकि सेकुलर कंट्री अपने को कहता है तो मुस्लिम कंट्री तो है नहीं, ये ऑर्गेनाइजेशन मुस्लिम कंट्रीज़ का है, कॉपरेशन का है। तो बहुत से विरोधाभास हैं इसमें। सूडान में एक वर्षीय आपातकाल लागू हो गया और राष्ट्रपति ओमार वहाँ के हैं, उन्होंने घोषणा की है। आर्थिकी से देख लेते हैं। Hurun global rich list, Hurun global rich list है, उसने जो हमारे सबसे धनाढ्य व्यक्ति हैं उनके बारे में एक लिस्ट निकाली है। जेफ बेजोस फिर से एक बार बने हुए, लगातार पिछले साल भी थे, इस बार भी वो बने हुए हैं। आप जानते हैं अमेज़ॉन आप तो ख़रीदारी करते होंगे ऑनलाइन शॉपिंग, उसी के मालिक हैं जेफ बेजोस और इनकी संपत्ति एक सौ सैंतालीस बिलियन डॉल, बिलियन डॉलर है और ये नंबर वन पे हैं, दूसरे नंबर बिल गेट्स हैं, तीसरे नंबर पे वारेन बफेट हैं। हमारे यहाँ के सबसे बड़े जो धन कुबेर हैं वो मुकेश अंबानी हैं, बहुत लगातार काफ़ी सालों से बने हुए हैं और इनकी चौवन बिलियन इनकी संपत्ति है। चालीसवें स्थान पर एस पी हिंदुजा हैं, हिंदुजा समूह के सत्तान सत्तावन फिफ्टी सेवन्थ पोजीशन पर अजीम प्रेमजी हैं और हंड्रेड साइरस पूनावाला हैं, हंड्रेड पोजीशन पर साइरस पूनावाला हैं। F A T F financial action task force जो हमेशा चर्चा में रह रहा है आजकल और जिसने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल रखा है आतंकवाद वित्त पोषण को लेकर, फिर से अभी जो बैठक हुई है उसमें पेरिस की बैठक हुई है, उसमें फिर से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही बनाए रखा गया है क्योंकि कोई सुधार नहीं किया गया है पाकिस्तान ने इस वजह से। त्रिपुरा का पहला मेगा फूड पार्क बनाया गया है तुलाकोना में, तुलाकोना में देश का अठारहवां ये मेगा फूड पार्क है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक बहुत ही महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2019 की रैंकिंग जारी की गई है और ये जी I P C के द्वारा जारी किया जाता है। जी I P C के द्वारा जारी की गई है ये रैंकिंग और इसमें जो पहली रैंकिंग है वो अमेरिका की है, दूसरी यूनाइटेड किंगडम की है, तीसरी स्वीडन की है। इंडिया की रैंक इसमें 36 है और बहुत ही ज़्यादा इजाफा हुआ है, इंडिया की रैंक में सुधार हुआ है। पहले ये चौवालीस था रैंक इसका, 44, अब बढ़ के हो गया है हमारा थर्टी सिक्स।
ए तीन सौ अस्सी सुपर जंबो विमान, जो सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा विमान था, उसका उत्पादन बंद कर दिया गया है एयरबस के द्वारा, ऐसी घोषणा की गई है, क्योंकि इसके खरीदार नहीं मिल रहे थे। सबसे ज़्यादा ख़रीद करता था इसकी यूएई, और उसने ख़रीदना बंद कर दिया तो इसने बनाना भी बंद कर दिया। छठी द्विमासिक मौद्रिक नीति घोषित की गई है सात फरवरी को, और इसके तहत रेपो रेट हमारी है पच्चीस आधार अंक कम करके, और ये अब हो गई है six point two five percent की गई है, और इसी के चलते रिवर्स रेपो रेट भी कम होकर छः प्रतिशत रखी गई है। आरबीआई द्वारा केंद्र को अधिशेष भुगतान, देखो इसको लेकर बहुत विवाद हुआ था और उर्जित पटेल साहब ने रिजाइन भी कर दिया था, और आखिरकार नए जो हमारे आरबीआई के गवर्नर साहब हैं उन्होंने अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए का भुगतान कर दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट को। मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना, ये मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। जिस तरीके से नरेगा चलती है, मनरेगा चलती है केंद्र सरकार की, ऐसे ही इन्होंने शहरी युवा, कौन से शहरी युवा, E W S economically weaker section वाले जो शहरी युवा हैं, इनको रोज़गार दिलाने के लिए, सौ दिन का रोज़गार दिलाने के लिए ये मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना चालू की गई है, और इसमें चार हज़ार प्रतिमाह के हिसाब से दिया जाएगा, और चूँकि सौ दिन का है तो टोटल कितना हुआ, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये मानदेय हुआ। ये एक साल में देंगे ई डब्ल्यू एस को। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2019 आयोजित किया गया नई दिल्ली में। उद्घाटन उद्घाटन करता इसके वेंकैया नायडू थे हमारे वाइस प्रेसिडेंट, और मेज़बान जो देश था, मेज़बान जो हमारे थे वो सुश्री चंद्रिका कुमार तुंगा थे, ये पूर्व राष्ट्रपति श्रीलंका की हैं। विषय जो था वो था attaining the 2030 agenda, delivering on our promises. सतत विकास नेतृत्व पुरस्कार दिया गया फ्रैंक बेनीरामा को, जो फिजी के फिजी के हैं। वस्तु एवं सेवा कर अपीलीय न्यायाधिकरण का गठन किया गया है, मंजूरी मिल गई है कैबिनेट की। भारत में सेज से संबंधित कुछ डेटा आया है। वर्तमान में कुल 231 सेज कार्यरत हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ईपीजेड, जो पहला ईपीजेड बना था वो कांडला में उन्नीस सौ पैंसठ में बना था, और सेज नीति आई थी हमारी 2000 में, सेज नीति 2000 में आई थी। महिला आजीविका बॉन्ड ये जारी किया गया है वर्ल्ड बैंक, यूएन वुमेन तथा सिडबी के सहयोग से जारी किया गया है। और इसका उद्देश्य देखें क्या है कि भारत के कुछ सबसे गरीब राज्यों में, भारत के कुछ सबसे गरीब राज्यों में ग्रामीण महिलाओं को अपने स्वयं के उद्यम स्थापित करने या संवर्धित करने में सहायता करेगा। जो बहुत ही गरीब राज्य हैं, वहाँ की जो ग्रामीण महिलाएं हैं, उनको अपने उद्योग या तो वो स्टार्टअप को स्टार्ट करने के लिए या फिर जो उद्योग हैं उसको संवर्धित करने के लिए उनको ये घोषणा की गई है, महिला आजीविका बॉन्ड की घोषणा की गई है और इसके तहत महिला उद्यमी को एक से लेकर डेढ़ लाख रुपए साख उपलब्ध कराई जाएगी, वो भी तेरह प्रतिशत या कम पर मिलेगी उनको। तो ये महिला आजीविका बॉन्ड है। रक्षा उद्योग गलियारा की आधारशिला रखी गई पंद्रह फरवरी को। इसको लेकर क्रिटिसिज्म भी हुआ था, झेलना पड़ा है, क्योंकि चौदह फरवरी की घटना थी पुलवामा की और पंद्रह फरवरी को जो हमारे जवान शहीद हुए थे, चालीस इकतालीस जो भी थे जवान शहीद हुए थे, उनकी जो डेड बॉडीज़ है वो आई थी और नई दिल्ली में, और प्रधानमंत्री इधर झांसी में उसका उद्घाटन कर रहे थे, वहाँ से उसके बाद फिर गए हैं। तो इन सब चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा हंगामा हुआ था और ये कॉरिडोर पंद्रह फरवरी झांसी को इसके आधारशिला रखी गई है। यह कॉरिडोर अलीगढ़, आगरा, झांसी, चित्रकूट, कानपुर व लखनऊ में बनेगा और फोकस एरिया जो है इसका वो हमारा बुंदेलखंड है। विज्ञान पारिस्थितिकी से संबंधित क्वेश्चन देख लेते हैं क्या क्या आ सकते हैं। GSAT-31 उपग्रह का प्रक्षेपण किया गया है, वो भी 6 फरवरी 2019 को गयाना अंतरिक्ष केंद्र से एरियन फाइव वी ए दो सौ सैंतालीस के द्वारा, और इसरो का ये चालीसवां संचार कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। इसका वजन है 2536 किलोग्राम और अवधि 15 साल की है। अपॉर्चुनिटी रोवर मिशन जो मंगल मार्स मिशन था नासा का, 15 वर्षों के बाद ये मिशन समाप्त हो गया है। एंटी टैंक मिसाइल हेलिना आ, का भी हेलीकॉप्टर लॉन्च संस्करण हेलीकॉप्टर संस्करण लॉन्च किया गया है 8 फरवरी 2019 को। इसका परीक्षण किया गया और ये आप नाम से ही देखेंगे हेली, हेली का मतलब हेलीकॉप्टर और एन ए का मतलब नाग, तो हेलिना, तो नाग मिसाइल का ये संस्करण है। एशियाई शेर संरक्षण प्रोग्राम केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा चलाया जाएगा। जापान में स्टेम सेल टेक्निक बहुत ही फेमस है आजकल, stem cell technique, stem cell technique उपचार परीक्षण को मंजूरी दे दी गई है। ऐसा करने वाला जापान विश्व का पहला देश बन गया है। चर्चित व्यक्तियों के बारे में देख लेते हैं कि हिना जायसवाल, हिना जायसवाल ये आई इंडियन एयरफोर्स की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बन गई हैं। मीराबाई चानू जानते हैं आप, भारोत्तोलन से संबंधित हैं और थाईलैंड के ई जी ए टी कप में स्वर्ण पदक हासिल किया इन्होंने। मनप्रीत सिंह जो मनप्रीत सिंह को जो हॉकी के कप्तान हैं हॉकी टीम के, उनको Asian player of the year award दिया गया है। राजीव नयन चौबे यूपीएससी के सदस्य नियुक्त किए गए हैं। ऋषि कुमार शुक्ला जानते हैं सीबीआई के निदेशक बनाए गए हैं। निदेशक ऋषि कुमार शुक्ला बहुत ही महत्वपूर्ण पद है ये, सीबीआई के निदेशक।
Lieutenant general Chopra, Rajiv Chopra, lieutenant general Rajiv Chopra को एनसीसी का महानिदेशक बनाया गया है। अब्दुल फतेह अल सीसी अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष बनाए गए हैं। डी के जैन साहब बीसीआई, बीसीसीआई का पहला लोकपाल नियुक्त किया गया है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। डी के जैन को बीसीसीआई का पहला लोकपाल नियुक्त किया गया है। प्रमोद चंद मोदी सीबीडीटी के चेयरमैन बनाए गए हैं और अश्विनी लोहानी जो पहले रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष थे, अब एयर इंडिया के चेयरमैन व एमडी बना दिए गए हैं। निधन किसका हुआ? ये साहित्यकार थे, बहुत बड़े नामी गिरामी व्यक्ति थे, नामवर सिंह, इनका देहांत हो गया है। राजकुमार बड़जात्या जो बहुत सारी मूवी बनाई है, विवाह और बहुत सारी मूवी, पारिवारिक मूवी बनाते थे, इनका भी देहांत हो गया है। वालेस स्मिथ वालेस स्मिथ ब्रोइकर, ये ग्लोबल जो वार्मिंग शब्द है, देखो छूट गया है इसमें, ग्लोबल वार्मिंग शब्द को इन्होंने लोकप्रिय बनाया था और इकोलॉजिस्ट थे ये। पुरस्कार सम्मान देख लेते हैं, ग्रैमी अवार्ड हैं जो म्यूजिक क्षेत्र में दिए जाते हैं। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर और सॉन्ग ऑफ द ईयर दोनों मिले हैं दिस इज़ अमेरिका को, दिस इज़ अमेरिका को, और एल्बम ऑफ द ईयर मिला है गोल्डन आवर को। संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार टोटल बाईस बयालीस कलाकारों को दिए गए हैं। डैन डेविड पुरस्कार 2019 दिया गया संजय सुब्रमण्यम को, ये इतिहासकार हैं हमारे भारत के। बाफ्टा पुरस्कार 2019 जो ब्रिटेन के द्वारा दिए जाते हैं फिल्मों के लिए, वो मिले हैं। फिल्म सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो है, बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है रोमा को, और बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड मिला है अल्फांसो क्वेरॉन को रोमा के लिए, और अभिनेता रामी मालिक जो बेस्ट एक्टर हैं रामी मालिक को मिला है। इनकी फिल्म थी बोहेमियन रैप्सोडी, और अभिनेत्री बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है ओलिविया कॉलमैन को। देखें, केवल फिल्म बेस्ट फिल्म को छोड़ के बाकी ये तीन अवार्ड जो हैं यही सेम अवार्ड मिले हैं आपके ऑस्कर के लिए भी, इन्हीं मिले हैं। फिल्म अलग हो जाती है वो, बाकी सारे सेम रहते हैं। लॉरिस स्पोर्ट अवार्ड 2019 घोषित किए गए और पुरुषों के लिए नोवाक जोकोविच को और महिला के लिए सिमोन बाइल्स को दिया गया है। ग्लोबल फ्यूचर फॉर नेचर पुरस्कार दिव्या खरनाट हमारे यहाँ की हैं, इंडिया की, उनको दिया गया है। Laureus sport for good award युवा एक संगठन है झारखंड का, उसको दिया गया है। Freedom of the city London पुरस्कार संजीव चड्डा को दिया गया। Sanjeev Chadha freedom of the city of London award. इक्यानवे इक्यानवे ऑस्कर अवार्ड, देखें फिल्म केवल चेंज है, बाकी सारे सेम है। फिल्म ग्रीन बुक को दिया गया है, फिल्म आपको याद रखना है, एहतियात बरतना है इसमें। फिल्म ग्रीन वुड को ऑस्कर अवार्ड दिया गया है, बेस्ट फिल्म का अवार्ड बेस्ट फ़िल्म का ऑस्कर अवार्ड ग्रीन बुक को दिया गया है। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड अल्फांसो कुएरान रोमा के लिए। बेस्ट एक्टर रामी मालिक को। बेस्ट एक्ट्रेस ओलिविया कॉलमैन को। राज्य समाचार देख लेते हैं। पंजाब में सिंधु डॉल्फिन को राजकीय जलीय जीव घोषित किया गया है। हिमाचल प्रदेश में ऊना ज़िले में क्रेमिका फ़ूड पार्क स्थापित किया जाएगा और संस्कृत संस्कृत हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजभाषा बन गई है। बिहार से संबंधित खबरें, मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना चलाई गई है, जिसमें चार सौ रुपये प्रति माह पेंशन दी जाएगी वृद्धों को, साठ वर्ष से ऊपर के लोगों को। मेघालय से संबंधित खबर देख लेते हैं। डिक्की डिक्की बंदी स्टेडियम का नाम अब जाना जाएगा पीए संगमा के नाम से। पीए संगमा बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे, हमारे स्पीकर भी रह चुके थे, तो पीए संगमा के नाम से जाना जाएगा। तेलंगाना से संबंधित खबरें, दो नए जिलों का सृजन किया गया है, एक नाम मुलुगु है, दूसरे का नाम नारायणपेट है। कर्नाटक नो माई इंडिया एक कार्यक्रम लॉन्च किया गया है इंडिया दर्शन को लेकर। खेल से संबंधित क्वेश्चन, क्रिकेट में ईरानी कप जीत लिया है विदर्भ ने शेष भारत को हराकर। भारत न्यूजीलैंड ओडीआई श्रृंखला का आयोजन किया गया था, भारत ने यह श्रृंखला चार एक से जीत ली थी और मोहम्मद शमी को मैन ऑफ द सीरीज घोषित किया गया था। भारत न्यूजीलैंड टी ट्वेंटी श्रृंखला भी हुई थी इसी समय और इस बार न्यूजीलैंड ने बाजी मार ली। न्यूजीलैंड ने इंडिया को दो एक से हराकर श्रृंखला जीत ली थी। नवीं राष्ट्रीय स्नूकर प्रतियोगिता का खिताब जीता पंकज आडवाणी ने। एएफसी एशियन कप फुटबॉल का विजेता घोषित हुआ है कतर, कतर ने जापान को हराया है। आईएसएसएफ विश्व 2019 निशानेबाजी का स्वर्ण पदक डॉक्टर करणी सिंह व अपूर्वी चंदेला को मिला है, अपूर्वी चंदेला को मिला है। और इसी के साथ ये अंक समाप्त होता है। दोस्तों, अगर किसी को पीडीएफ फाइल चाहिए तो आ, मैं डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा या फिर मैं अपना जो टेली टेलीग्राम जो चैनल है उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी ले सकते हो। जिस मंथ की भी चाहो उस मंथ की ले सकते हो। अगर हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। Thank you.